Bhaiyaji Kahin में आपका एक बार फिर स्वागत है। बातचीत के सिलसिले को जोड़ने के लिए एक बार फिर से मैं हाजिर हूं और तमाम सारे जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, मुंबई में जो हमारे साथ हमारे मेहमान जुड़े हुए हैं, उन सबका बहुत बहुत स्वागत है। ब्रेक में जब मैं गया तो मैंने कहा कि मैं इस खबर को कंफर्म करूंगा, खबर को कंफर्म करके मैं आपके पास आऊंगा। ये खबर है, वो विवादित बयान उन्होंने दिया। पश्चिम दिल्ली से बीजेपी लोकसभा सांसद प्रवेश साहिब सिंह वर्मा ने एक विवादित बयान दिया। उन्होंने हाल में मनीष नामक एक युवक की हत्या का जिक्र कर कहा, उन्होंने कहा कि उसको जिहादी तत्वों ने मारा। मैं तो पहली बात तो ये कहूंगा कि अगर जिस तरह की हत्या होती है उस पर तुरंत लॉ एंड ऑर्डर को सक्रिय होना चाहिए और उस पर तुरंत फौरी तौर से कार्रवाई होकर उसको निपटाना चाहिए। ऑफकोर्स ये कहीं भी थोड़ा सा भी स्पेस नहीं मिलना चाहिए जहां पे ऐसी बातें कही जा सके। और दूसरी बात, मैंने कहा कि इस बयान का कहीं कोई जगह नहीं है, सोसाइटी में भी नहीं और किसी भी लोकतंत्र या डेमोक्रेसी में जिसमें आप बिलीव करते हैं वहां पे कहीं कोई जरा सी भी गुंजाइश नहीं है। मैं इसको यहीं पे छोड़ता हूं क्योंकि मेरे डिबेट का हिस्सा नहीं है। मैं किसी को भी, मैंने बोल दिया, इसके बाद खत्म है बात, किसी को भी इस पे कहीं कोई जरा सी भी राजनीति करने का, डिबेट का हिस्सा बनने का कहीं कोई जिक्र नहीं। कोई किसी का बाइकॉट करे यह बिल्कुल गलत बात है, चाहे वो मुसलमान हो चाहे हिंदू, आप किसी का बाइकॉट करके सोसाइटी में नहीं रह सकते और यह बिल्कुल गलत चीज है कहीं डिवाइड करना। लास्ट लास्ट चीज मैं ये कहना चाहता हूं, लेकिन हां, अगर आपका बहुत मन है और आपको नींद नहीं आ रही है तो यकीन मानिए इस चैनल देखते रहिए, कुछ देर बाद आपको डिबेट ये मिलेगी जिस पे आप उसका हिस्सा बन सकते हैं। मैं आगे बढ़ता हूं, मैंने बिल्कुल इसको क्लियर कट कह दिया कि अगर इस पर बहुत विस्तार से जाना है तो ऑफकोर्स डिबेट देखिए, लेकिन मैं ये कहता हूं कि मेरी डिबेट का यह हिस्सा नहीं कि कोई किसी से कहे कि मुसलमानों के हाथ से सामान मत खरीदिए। मैं बिल्कुल विरोध हूं, सख्त विरोधी हूं, क्योंकि अगर आप ब्रिज बनाना चाहते हैं, समाज में सौहार्द पैदा करना चाहते हैं, तो सख्त कार्रवाई करिए, लॉ एंड ऑर्डर को बहुत मजबूत करिए और किसी ने किसी की हत्या करने का किसी को अधिकार नहीं है और उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई करिए। जी दत्ता जी, मैंने उनको भी नहीं दिया, आपको भी नहीं दूंगा और मैं सीधे आनंद के बाद जाना चाहूंगा। मुंबई में मौजूद है, बहुत देर से धैर्यपूर्वक बैठे हैं। जब डिबेट शुरू हुई आनंद, तो दत्ता जी ने एक बात कही और उन्होंने कहा कि मुंबई में और मुंबई में कोरोना के समय में सबसे ज्यादा मौतें हुई, तो वहां का क्यों नहीं जिक्र किया जब तमाम सारी चीजों का जिक्र हो रहा था? तो जब कोरोना के मैनेजमेंट की बात हो रही थी, देश जोड़ो देश तोड़ो की जब राजनीति पे बात हो रही है, तो इस चीज का जिक्र क्यों नहीं हुआ जब वहां का मैनेजमेंट, मुंबई का मैनेजमेंट फेल था? जी
प्रतीक जी, आपको और आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार।
आपने मुंबई की बात करके बहुत ही अच्छा काम किया। मैं उसी मुंबई से और महाराष्ट्र से आता हूँ जिसकी तारीफ स्वयं प्रधानमंत्री जी ने की थी, डब्ल्यू एच ओ ने की थी, सुप्रीम कोर्ट ने की थी। हमारे जो ये जो आपके साथ पैनलिस्ट वहाँ दिल्ली में बैठे हैं, इनसे पूछिए क्या उस समय ये सब न्यूज अखबार टेलीविजन के माध्यम से मुंबई और महाराष्ट्र को नहीं देख रहे थे? मुंबई में एक जगह है धारावी, जो इतनी घनी आबादी वाला स्लम एरिया है, जहां पर बहुत
आनंद, यह कहा गया कि अफवाह फैलाई गई और अफवाह आपके तरफ से भी उस पर कहीं कोई कार्रवाई नहीं हुई, जिससे तमाम सारे लोगों को परेशानी हुई, लोग इकट्ठा हुए और स्प्रेड हुआ कोरोना।
देखिए प्रतीक भाई, प्रतीक भाई ऐसा है कि आप जानते हैं कि हमारे समाज में असामाजिक तत्व भी जगह-जगह होते हैं। किसी ने कोई खबर फैला दी, लोग वहां इकट्ठा हुए, लेकिन आप देखिए उसके बाद क्या हुआ। उसके बाद शासन प्रशासन ने तुरंत कार्रवाई करते हुए माहौल को अपने काबू में ले लिया, अपने नियंत्रण में ले लिया। मैं मुद्दे पर आता हूं। सबसे बड़ा मुद्दा आज आपने जो किया है कि राहुल गांधी की यात्रा और मुंबई और महाराष्ट्र का कोरोना। मैं मुंबई महाराष्ट्र से आता हूं सर, मैं बहुत ही गंभीरता से कहता हूं कि जिस प्रकार पूरे दुनिया में कोरोना का कहर था, उससे ज्यादा ही मुंबई और महाराष्ट्र पे वो कहर था। लेकिन उसके बाद अंत में क्या हासिल हुआ? अंत में हमें नियंत्रण हासिल हुआ, अंत में हमारे लोगों की जानें हमने बचाई, हमने गंगा नदी के किनारे बहती हुई लाशों को नहीं देखा, हमने ऑक्सीजन के लिए दर दर भटकते दिल्ली की तरह लोगों को नहीं देखा। हमारे मुख्यमंत्री जी ने उस समय पूरी सरकार को साथ में लेकर, तीन पार्टियों की सरकार थी, सभी को साथ में लेकर जिस प्रकार एक मुखिया, एक घर का कुटुंब प्रमुख जिसको हम कहते हैं, उस प्रकार उन्होंने जिम्मेदारी निभाई। ठीक है, हम, हम राजनीति में हैं, आप विरोध करिए, आप विपक्ष में हैं, आप सरकार में हैं, आप हमारे खिलाफ हमारे अच्छे में बोलिए, लेकिन भाई साहब हम और आप तो एक ही देश की जनता हैं, एक ही देश के नागरिक हैं। यदि, यदि दिल्ली में भी अच्छा काम हुआ है तो हम तारीफ करते हैं, उत्तर प्रदेश में भी कुछ अच्छा काम हुआ है हम तारीफ करते हैं, वहां हम पार्टियों को नहीं देखते। बार-बार महाविकास आघाड़ी सरकार और उद्धव ठाकरे जी को कोसना बंद करिए, क्योंकि मैं बहुत ही दावे के साथ कहता हूं कि जिस प्रकार Uddhav Thackeray जी और Mahavikas Aghadi की सरकार ने उस समय सहूलियत दी तो हमें तारीफ के पुल क्यों मिले?
Datta want to answer ji, right sir, right sir
अगर हमने गलत काम किया होता तो हमें डब्ल्यू एच ओ, सुप्रीम कोर्ट, प्रधानमंत्री जी फटकार लगाते, हम पर अनुशासन लगाते, कड़ाई लगाते, लेकिन उन्होंने और हमारे मुख्यमंत्री जी को टॉप फाइव मुख्यमंत्री में जगह कैसे मिलती? प्रतीक भाई, आप तो इतने वरिष्ठ हैं, आप इतने वरिष्ठ हैं।
जी बिल्कुल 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 दत्ता नाउ दत्ता।
आपकी तीन पहिया की सरकार थी, इसीलिए तो सारी चीजें चरमरा गया था, इसीलिए पालघर भी हुआ था, इसलिए कोरोना काल में वो हाहाकार भी हम लोगों ने देखा। जब आप संभाल नहीं पा रहे थे तो भूतपूर्व मुख्यमंत्री तीन पहिया सरकार की, उन्होंने हाथ जोड़ के माननीय प्रधानमंत्री जी से और अमित शाह जी से गुहार लगाए थे और मदद के लिए वो किए थे कि मदद कीजिए क्योंकि हमारी बस की नहीं है, हम संभाल नहीं पाएंगे। जहां आपने ऑक्सीजन सिलेंडर की आपने बात की और दिल्ली का उदाहरण दिया, बिल्कुल इस पे मैं आपके बातों से सहमत हूं, क्योंकि फटकार लगा था सुप्रीम कोर्ट से दिल्ली के सरकार को, और एफिडेविट में फिर बाकायदा ऑन रिकॉर्ड आम आदमी पार्टी सरकार ने कहा था कि हाँ हमारे पास सिलेंडर थी, जो प्रमुख मात्रा में सिलेंडर थी, पर वो हम लोग डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर पाए राजनीतिक मतभेद के चलते, और सुप्रीम कोर्ट ने फिर डंडा मारा था आम आदमी पार्टी के सरकार को, ये कहते हुए कि ऑक्सीजन सिलेंडर तो थी, पर क्योंकि आपके केंद्रीय सरकार के साथ मतभेद था इसके चलते आपने डिस्ट्रीब्यूशन नहीं किया है। तो आप ही के जो विचारधारा के जो एक्सटेंशन काउंटर है वही वो उन्हीं का किया धारा था दिल्ली में।
आनंद, आनंद, मैं मैं आ गया, मैं आ गया, मैं आ गया, कांग्रेस में डिबेट में खोल रहा हूं। आनंद, आनंद को रिप्लाई करने दीजिए एक बार। आनंद, आनंद जी,
नहीं जानता बिकॉज मुझे स्क्रीन पे नहीं दिख रहा है, लेकिन इन्होंने अभी कहा कि प्रधानमंत्री जी से मदद की गुहार लगाई। अरे भाई, हम एक परिवार हैं, हमारा देश एक परिवार है। यदि हम कोई चीज हैंडल नहीं कर पा रहे हैं इस महासंकट के सामने, तो हम अपने मुखिया, अपने घर के सबसे बड़े अग्रज से गुहार लगाएंगे, हम उनसे मदद मांगेंगे।
तो श्रेय भी प्रधानमंत्री को दीजिए, क्यों ढिंडोरा पीट रहे कि हमने कर दिया, हमने कर दिया, हमने कर दिया।
क्यों नहीं मांगे? आप चाहते हैं, आप चाहते हैं कि हम मदद नहीं मांगे?
श्रेय माननीय प्रधानमंत्री को दीजिए ना।
आप चाहते हैं, आप, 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 आप चाहते हैं कि हम जीएसटी का पैसा, आप चाहते हैं कि हम जीएसटी का कलेक्शन केंद्र सरकार को नहीं दें?
फिर जब आपने गुहार लगाए प्रधानमंत्री जी के पास और अमित शाह जी के पास, तो श्रेय उनको दीजिए, ढिंडोरा मत पीटिए ना।
आप चाहते हैं कि हम अपने गाड़ी कमाई का हिस्सा केंद्र को नहीं भेजें?
मतलब कि काम करे और कोई, और फिर ढिंडोरा पीटे
अगर आप ये चाहते हैं,
वन बाय
आप कि हमने किया, हमने किया, आपने नहीं किया,
राज्यों को, देश को बांटना चाहते हैं, आप बांटने
दत्ता, दत्ता,
केंद्रीय
की राजनीति
दत्ता, दत्ता,
सरकार ने किया सारी चीजें।
करना चाहते हैं, तो फिर आपको शर्म आनी चाहिए।
दत्ता जी वो स्टूडियो में नहीं है, उनको बोलने दीजिए।
आप एक स्वस्थ लोकतंत्र का हिस्सा नहीं हो सकते कभी।
जी जी ना, बीजेपी वांट टू रिप्लाई जी।